एक बार फिर से NTV Delhi परिवहन मजदूर संघ की समस्याओं का बही खाता लेकर आया है। उम्मीद है कि यह दिल्ली सरकार तक पहुंचेगी और इसका स्थायी हल भी निकलेगा। डीटीसी के Medical Board द्वारा मेडिकल बिलों के देरी से भुगतान करने के संबंध में परिवहन मजदूर संघ ने दिल्ली परिवहन को ज्ञापन पत्र सौंपा है। दरअसल इलाज करवाने के बाद मेडिकल बिल यूनिटों में जमा किए जाते हैं। इसके कैशलेस न होने से कर्मचारियों को बड़ी समस्या होती थी, क्योंकि यह स्कीम लगभग रिटायरमेंट के नजदीकी कर्मचारियों पर लागू है। इसके लिए वो ब्याज पर पैसा उठाकर अपना इलाज करवाते हैं और कभी-कभी तो इस देरी के चक्कर में अपनी जान गंवा बैठते हैं। हालांकि Medical Board में इलाज करवाने की अनुमति के लिए भी बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं और जब से डीटीसी में नई चिकित्सा अधिकारी महोदया का आगमन हुआ है, तब से कर्मचारियों की समस्या और बढ़ गई है। यह कहते हुए दिल्ली परिवहन मजदूर संघ का ज्ञापन पत्र परिवहन निगम से यह अपील करता है कि शादीपुर कॉलोनी तथा बीबीएम कॉम्प्लेक्स Medical Board को तुरंत बहाल किया जाए तथा चारों जोनों में मेडिकल डिस्पेंसरी बनवाई जाए। इसके साथ ही मेडिकल बिलों को कैशलेस किया जाए, डॉक्टरों को अस्थायी किया जाए तथा उनकी कमी को पूरा किया जाए। इसके अलावा डीटीसी में कर्मचारियों के इलाज के लिए अस्पताल बनवाया जाए तथा मेडिकल बिलों के भुगतान को एक महीने के अंदर पूरा करवाया जाए।